नमस्कार, News Nation पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। चैंपियंस की जंग का मतलब आप समझ गए होंगे कि मैदान सज चुका है और एक बार फिर से इंडिया का त्योहार शुरू होने वाला है। 22 मार्च वो तारीख आखिरकार आ ही गई है जब इंडियन प्रीमियर लीग 2024 की शुरुआत होने जा रही है और इस पूरे सीजन भी आपको News Nation पर देखने को मिलेगा ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग। 10 टीमें आपस में टकराने वाली हैं एक खिताब के लिए। अब पहली लेग का शेड्यूल तो जारी हो चुका है, 7 अप्रैल तक का शेड्यूल हमारे पास है। 21 मुकाबले कुल इस लीग इस लेग में खेले जाएंगे और उसके बाद पता चलेगा कि आगे के मुकाबले कहां खेले जाएंगे। लेकिन इस वीडियो में बात करेंगे पहले ही मुकाबले की और पहला ही मुकाबला है हाई वोल्टेज मैच। यह मुकाबला है Chennai Super Kings versus Royal Challengers Bangalore के बीच, यानी कि एक तरफ महेंद्र सिंह धोनी की टीम और दूसरी तरफ होगी विराट कोहली की टीम। अब दोनों ही हम बात करते हैं अक्सर कि एक तरफ धोनी एक तरफ विराट कोहली हैं, लेकिन कप्तानी दोनों ही नहीं कर रहे हैं। अभी अभी एक चेन्नई सुपर किंग्स फैंस और धोनी फैंस के लिए बुरी खबर सामने आई क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी ने कप्तानी से इस्तीफा दे दिया है और ऋतुराज गायकवाड़ को चेन्नई का नया कप्तान बनाया गया। दूसरी तरफ फाफ डुप्लेसी की कप्तानी में 16 साल के बाद अब 17वें सीजन में भी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम उतरेगी ये सपना पूरा करने के लिए, यानी कि ये मुकाबला है Ruturaj Gaikwad versus Faf du Plessis. इस वीडियो में बात करेंगे पिच के बारे में, आखिर पिच का मिजाज कैसा है, क्योंकि ये मुकाबला 22 मार्च को रात 8 बजे शुरू होगा और ये मुकाबला खेला जाएगा चेन्नई के MA Chidambaram stadium में। पिच क्या बल्लेबाजों की मदद करेगी, गेंदबाजों में स्पिनर्स या फिर पेसर्स, किसका बोलबाला रहने वाला है, जानेंगे pitch report में। उसके बाद बात करेंगे प्लेइंग 11, क्योंकि प्लेइंग 11 बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करती है। यहां पर प्लेइंग 11 से ही डिसाइड होगा कि किस तरफ ये मैच जाने वाला है। तो दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 क्या हो सकती है उस पर चर्चा करेंगे। उसके बाद बात करेंगे मौसम की कि मौसम का मिजाज कैसा रहने वाला है, कहीं ipl 2024 के पहले मैच में ही बारिश खलल तो नहीं डाल देगी, जानेंगे वेदर रिपोर्ट में। उसके बाद बात करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की कि जब जब ये दोनों टीमें आपस में टकराई हैं आईपीएल के इतिहास में, तब तब किसका पलड़ा ज्यादा भारी रहा है, वो जानेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में। और उसके बाद बात करेंगे दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या हैं और दोनों टीमों की कमजोरियां क्या हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, इस मैच से जुड़ी लगभग हर जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया News Nation को तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए क्योंकि यहां पर आपको हर न्यूज अपडेट सबसे पहले मिल जाती है। तो चलिए अब बिना किसी देरी के सबसे पहले नजर डालते हैं चेपॉक की pitch report पर। सीएसके के घरेलू मैदान पर स्पिन गेंदबाजों का बोलबाला रहता है, गेंद बल्ले पर फंसकर आती है और बाउंड्री खोजने के लिए खासी मशक्कत करनी पड़ती है। हालांकि शुरुआती मैचों में बल्लेबाजों का काम थोड़ा जरूर आसान रह सकता है। और चेन्नई में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में हमने अक्सर देखा है टॉस जीतो पहले बल्लेबाजी करो, क्योंकि दूसरे जो दूसरी पारी है वहां पर स्पिनर्स को अच्छी खासी मदद मिलती है और महेंद्र सिंह धोनी अपने स्पिनर्स को उसी तरीके से रोटेट भी करते हैं, जो ये चीज साफ दर्शाता है कि दूसरे हाफ में पिच जो है वो धीमी हो जाती है। शुरुआती इनिंग्स में यानी कि शुरुआती जब नई गेंद होती है तब तेज गेंदबाजों को थोड़ी मदद यहां जरूर मिल सकती है, लेकिन स्पिनर्स का बोलबाला रहने की यहां पर ज्यादा उम्मीद है। तो ये कहता है चेन्नई की विकेट या पिच का मिजाज की टॉस जीतो और पहले बल्लेबाजी करो। अब पहले बल्लेबाजी करेंगे, क्या हाई स्कोरिंग मुकाबला यहां पर देखने को मिल सकता है, कौन से खिलाड़ी रन बना सकते हैं, क्या कुछ इंजरी कंसर्न है, आइए नजर डालते हैं Chennai Super Kings versus Royal Challengers Bangalore IPL 2024 match number एक की संभावित प्लेइंग 11 पर। सबसे पहले home team Chennai Super Kings की बात करें तो कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं, साथ में हो सकते हैं रचिन रविंद्र, क्योंकि यहां पर डेवॉन कॉन्वॉय उपलब्ध नहीं है, वो कुछ मैचेस के बाद इस टीम के साथ जुड़ेंगे तो रचिन रविंद्र ओपनिंग कर सकते हैं। नंबर तीन पर मोइन अली को काफी समय से तैयार किया गया है चेन्नई सुपर किंग्स में। उसके बाद शिवम दुबे हैं जो लंबे लंबे हिट्स लगाने के लिए जाने जाते हैं। महेंद्र सिंह धोनी बतौर विकेट कीपर इस टीम में आपको नजर आएंगे। उसके अलावा शार्दुल ठाकुर, दीपक चाहर, तुषार देशपांडे जिन्होंने डोमेस्टिक में अभी शतक भी लगाया था, कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं देशपांडे भी। उसके अलावा मुस्तफिजुर रहमान है और महीश तीक्षणा आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बात अगर करें आरसीबी की तो कप्तान फाफ डुप्लेसी के साथ ओपनिंग करने के लिए उतरते हैं विराट कोहली और यही कॉम्बिनेशन शायद आपको नजर आएगा। नंबर तीन पर कैमरॉन ग्रीन नजर आ सकते हैं बतौर ऑलराउंडर, यहां पर नंबर तीन की जगह भी दी जा सकती है। इसके अलावा रजत पाटीदार है, ग्लेन मैक्सवेल है, महिपाल लोमरोर है, दिनेश कार्तिक बतौर विकेटकीपर इस टीम में रिटेन किया था, अभी भी मौजूद है। इसके अलावा सुयश प्रभुदेसाई हैं, लॉकी फर्ग्यूसन है, मोहम्मद सिराज और कर्ण शर्मा इस टीम में आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये तो बात हो गई दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 के बारे में। अब अगर बात करें यहां पर मौसम की तो चेन्नई का मौसम जो है वो क्रिकेट के अनुकूल है। हालांकि बादल छाए रहेंगे, ओवरकास्ट कंडीशंस जरूर रहेंगी, लेकिन बारिश की जो आशंका है वो सिर्फ और सिर्फ पांच फीसदी है, यानी कि पूरे 40 ओवर का गेम हमें देखने को मिल सकता है। तापमान जो है 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। तो ये कहती है चेन्नई की वेदर रिपोर्ट। अब अगर बात करें इतिहास की तो आईपीएल के इतिहास में चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीमें कुल 31 बार आमने सामने हुई हैं, यानी कि 31 मुकाबलों में जो आमना सामना हुआ है सीएसके और आरसीबी का, उसमें से चेन्नई ने 20 मैच अपने नाम किए हैं और बेंगलुरु के खाते में आई हैं सिर्फ 10 जीत, जबकि एक मैच का कोई भी नतीजा नहीं निकला था। Chennai Super Kings defending champions भी है और महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2023 का खिताब अपने नाम किया था, आपको याद होगा। तो यहां पर टीम कॉन्फिडेंस जरूर लेकर आएगी पिछले खिताब का, लेकिन हर दिन एक नया मुकाबला, एक नया चैलेंज, और आरसीबी भी खोज करेगी कि पहले मैच में ही अगर पहली जीत मिल जाए तो कमाल हो जाएगा। अब यहां पर बात करें दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या है और दोनों टीमों की कमजोरियां क्या है। सबसे पहले चेन्नई की बात करें, डेवॉन कॉनवे का ना होना एक बहुत बड़ा झटका जरूर हो सकता है। अब रचिन रविंद्र इसी सीजन में पहली बार आईपीएल खेलते हुए नजर आएंगे, पहला ही मैच होगा उनका आईपीएल का, तो यहां पर नजरें जरूर होंगी। युवा खिलाड़ी हैं, कॉन्फिडेंस जरूर है उनके पास, लेकिन अभी तक यहां पर बड़े प्लेटफॉर्म पर उनको आजमाना जरूरी होगा। वर्ल्ड कप में उन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया था, जिसकी वजह से चेन्नई ने उन पर दाव खेला। इसके बाद आते हैं यहाँ पर मोइन अली, उनके ऊपर भी नजरें रहने वाली हैं, ऑलराउंड परफॉर्म करते हैं अपनी टीम यानी कि इंग्लैंड के लिए थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स और महेंद्र सिंह धोनी ने भरोसा जताया, ऊपर बल्लेबाजी करते हैं। और शिवम दुबे की बात करें, इंडिया के लिए उन्होंने पिछले कुछ टाइम में काफ़ी अच्छा क्रिकेट खेल कर दिखाया है। टी ट्वेंटी के लिए एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, गेंद के साथ भी वो कमाल किया था उन्होंने और उसके अलावा बल्ले के साथ भी कमाल करते हुए नजर आते हैं। उसके अलावा रविंद्र जडेजा हैं, महेंद्र सिंह धोनी खुद हैं, यानी कि एक पावर पैक्ड बैटिंग लाइनअप जरूर है चेन्नई सुपर किंग्स के पास। और गेंदबाजी में भी अगर आप देखेंगे तुषार देशपांडे हैं, दीपक चाहर हैं, तो ओवरऑल जो प्रदर्शन है वो कहीं ना कहीं बहुत बेटर हो सकता है। और स्पिनर्स काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करते हैं चेन्नई में, तो वहां पर नजरें होंगी महीश तीक्षणा, रविंद्र जडेजा और मोइन अली पर भी कि किस तरीके का परफॉर्म करते हैं। आरसीबी की बात करें, मिडल ऑर्डर कहीं ना कहीं परेशानी का कारण जरूर है। शुरुआत में फाफ डुप्लेसी आते हैं, विराट कोहली आते हैं, ग्लेन मैक्सवेल आते हैं, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं बल्लेबाजी थोड़ी सी कमजोर हो जाती है, उतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, उतना ज्यादा शायद क्रिकेट भी नहीं खेला है। कैमरॉन ग्रीन जरूर इस बार साढ़े सत्रह करोड़ में वो एक्सचेंज किया, उन्होंने ट्रेड किया है मुंबई इंडियंस से, लेकिन आरसीबी के लिए अपना पहला मैच खेलेंगे, नजरें उन पर भी होंगी। कमाल की फॉर्म में थे वो भी न्यूजीलैंड के खिलाफ जो ऑस्ट्रेलिया ने सीरीज खेली वहां पर, लेकिन आईपीएल में जब टीम चेंज होती है, एटमॉस्फेयर चेंज होता है, तो देखना होगा कि किस तरीके का प्रदर्शन करते हैं। कैमरॉन ग्रीन भी तेज गेंदबाजी कहीं ना कहीं फिर से कंसर्न रहेगा। मोहम्मद सिराज जरूर मौजूद है वहां पर आरसीबी के खेमे में, लेकिन उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो तेज गेंदबाजी में उतना ज्यादा दमखम नजर नहीं आता है और स्पिन डिपार्टमेंट तो खासा कमजोर नजर आता है। कर्ण शर्मा मौजूद है, उतना ज्यादा एक्सपीरियंस है नहीं। ग्लेन मैक्सवेल पर नजरें जाएंगी जो कि पार्ट टाइम स्पिनर के रूप में आपको नजर आते हैं, तो स्पिन डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं आरसीबी फंसती हुई नजर आ सकती है। तो सबसे पहले हमने बात की है पिच के बारे में, उसके बाद आपको बताई है संभावित प्लेइंग 11, हमने मौसम का हाल जाना है, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स आपको बताए हैं और अंत में हमने बात की है दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या हैं और दोनों टीमों की कमजोरियां क्या हैं। ये सब कुछ जानने के बाद आपको क्या लगता है ipl 2024 का पहला मुकाबला कौन सी टीम जीतने वाली है, चेन्नई या फिर बेंगलोर? कमेंट को बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया News Nation को तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि यहां पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग लगातार जारी है। देखते रहिए News Nation.